भोजपुरी में स्वरीले और अच्छे गायकों की जब भी बात होती है तो मनोज तिवारी का नाम आता है। मनोज तिवारी ने भोजपुरी को एक अलग रंग, एक अलग कलेवर दिया। अब ऐसे में जब पवन और खेसारी का विवाद चल रहा है तो खेसारी लाल यादव की तरफ है मनोज तिवारी या फिर पवन सिंह की तरफ है। ऐसे में एक क्लिपिंग बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है, एक स्टेज शो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, जहां पर पवन सिंह को मनोज तिवारी और गायकों के लिए संकट बता रहे हैं। जी हाँ, और तो और इस वीडियो में क्या कह रहे हैं आप सुन लीजिए। वैसे आपको बता दें कि ये वीडियो काफ़ी पुराना है, लेकिन ये वीडियो एक हकीकत है, जहां पर ये कहा जा रहा है कि पवन सिंह किस तरह से और जो गायक हैं उनके लिए संकट है। पवन सिंह की आवाज़ बहुत खूबसूरत है, पवन सिंह की लोकप्रियता है, पवन सिंह के जो गाने हैं वो एक नंबर के होते हैं। तो ऐसे में पवन सिंह हर तरह से और जो उनके कॉम्पिटिटर हैं उनके लिए एक खतरा तो है ही है। फिर पवन में माइनस पॉइंट ढूंढकर उन्हें कैसे जनता के नज़रों में नीचे गिराना है, कैसे लोगों के बारे में उनके बारे में गलत बातें करनी है, कुछ दिनों से काफ़ी बड़ी साजिश पवन सिंह के खिलाफ चल रही थी और इन्हीं साजिशों से तंग आकर पवन सिंह उस दिन जो स्टेज शो उन्होंने किया था उसमें अपनी एक भड़ास निकाली है, जो भड़ास वो काफ़ी दिनों से दबाए पड़े हुए थे। लोगों को ये कह रहे थे उंगली मत करो, मुझे तंग मत करो, जो मैं कर रहा हूँ मुझे करने दो, लेकिन ये सारी बातों को इग्नोर किया गया और पवन सिंह का जो ये विवाद हुआ वो सिर्फ इन सब के चलते हुआ। हाँ, ये बात और है कि दूसरी बार जब पवन सिंह लाइव आए तो उन्होंने मर्यादा की कोई भी सीमा पार नहीं की, लेकिन ये सब कुछ आप खेसारी लाल यादव से नहीं सीख सकते। आप पवन सिंह उस दिन जो भी नशे में थे उन्होंने ये सारी बातें नशे में की, लेकिन जब खेसारी खेसारी लाइव आते हैं तो पूरी तरह से होश में आते हैं। उन्हें समझना चाहिए था कि गरिमा और मर्यादा क्या होती है। अगर उन्होंने ये सब कुछ नहीं किया होता तो ये विवाद तूल नहीं पकड़ता। लेकिन आपको ये बता दें कि अब ये विवाद बद से बदतर हो जा रहा है और इसमें धीरे धीरे ही सही भोजपुरी के हर एक मेंबर कूदते चले जा रहे हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।